Hello and welcome back my dear friends. पिछले कुछ एपिसोड्स में हम लोगों ने simplification के बहुत सारे वीडियोस देखे हैं, जिसमें हम लोग सम ऑफ प्रोडक्ट्स फाइंड करते हैं, डिफरेंस ऑफ प्रोडक्ट्स फाइंड करते हैं, स्क्वायर नंबर्स के साथ हो, कोई जनरल टेक्निक हो, ये सारे जनरल टेक्निक है, स्पेसिफिक टेक्निक जिसमें नंबर्स का सम 99 होता हो, ऐसा भी हम लोगों ने देखा, और जनरल टेक्निक जो किसी भी नंबर के साथ बाकायदा काम करती है, ऐसे ट्रिक्स भी हम लोगों ने देखे हैं। आज इसी को एक्सटेंड करते हुए हम लोग थोड़े टफ एग्जाम्पल्स लेंगे, बड़े-बड़े एग्जाम्पल्स लेंगे और एक या दो स्टेप में इसे सॉल्व करके सिंप्लीफाई करेंगे। ओके, तो बिना किसी देरी के हम लोग पहले एग्जाम्पल से शुरू करेंगे। 36 into forty nine plus sixty two into forty two. तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल हो जाते हैं ऐसे, ऐसे simplification में काफ़ी मुश्किल हो जाती है, इतने बड़े-बड़े MULTIPLICATION करना फिर उनको ऐड करना, और मिस्टेक्स कितने होते हैं इसका तो कोई हिसाब किताब ही नहीं है। लेकिन हम लोग बड़े ही आसान तरीके से इसे करेंगे, बस थोड़ा सा कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है और फटाफट हम लोग इसे दो स्टेप में कर लेंगे। पहले स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, 3 मल्टीप्लाई हो जाएगा 4 से, जो कि हमें देगा 12। 6 मल्टीप्लाई हो जाएगा 4 से, जो कि हमें देगा 24। इन दोनों का हमें ऐड करना है, जो कि हमें देगा 36। सेकेंड स्टेप में 3 9 के साथ होगा, जो कि देगा 27, और 6 4 के साथ होगा, जो कि देगा 24। 27 प्लस 24 is 51। इधर वाला 6 2 के साथ होगा, जो कि देगा 12, और ये 2 4 के साथ होगा, जो कि देगा 8। तो 12 प्लस 8 इज 20। 51 प्लस 20 कर देंगे, रिजल्ट आएगा 71। लास्ट स्टेप में ये 6 9 के साथ मल्टीप्लाई होगा, 54 हो जाएगा, ये 2 2 के साथ मल्टीप्लाई होगा, 4 हो जाएगा, तो हमारा रिजल्ट आएगा 58। ओके, इन नंबर्स को मैंने यहाँ पे बार्क से ऐसे सेपरेट करके लिखा है, ये हम लोगों ने ऑलरेडी पिछले एपिसोड में भी देखा था और भी बहुत सारे वीडियोस में ये चीज़ ऑलरेडी देख ली है, क्योंकि अब हमें इन्हें बैलेंस करना है। तो हमारे तीन नंबर्स तीन पार्ट्स में हमें मिले हैं, 36, 71 और 58। फटाफट इन्हें बैलेंस करेंगे। बैलेंस कहाँ से करेंगे, राइट साइड से करेंगे। 8 एज इट इज ड्रॉप हो जाएगा, 571 के साथ ऐड हो जाएगा, रिजल्ट आएगा 76। 6 को ड्रॉप करेंगे, 7 को वापस कैरी करेंगे 36 के साथ, जो कि हमें देगा 43। तो what is our result, 4368। Easy, I think it is quite easy. Let us see one more example. 47 into 39 plus 85 into 32 plus 67 into 18. Okay, तो फर्स्ट स्टेप में फोर इंटू थ्री हो जाएगा ट्वेल्व, एट इंटू थ्री हो जाएगा twenty four, six into one हो जाएगा सिक्स। इन तीनों को ऐड कर देते हैं, twenty four plus six is thirty plus twelve is forty two. Second step में four into nine thirty six, seven into three twenty one, thirty six plus twenty one it is fifty seven. इधर eight into two sixteen plus fifteen is thirty one और इधर six eight forty eight plus seven is fifty five. Fifty seven plus thirty one plus fifty five add कर दीजिए, हमें मिलेगा one hundred and forty three. इन नंबर्स को हम लोग वापस बार यूज़ करके सेपरेट करते रहते हैं स्टेप वाइज। थर्ड स्टेप में सेवन और नाइन मल्टीप्लाई हो जाएगा सिक्सटी थ्री, फाइव और टू हो जाएगा टेन, सेवन और एट हो जाएगा fifty six. Sixty three plus ten is seventy three plus fifty six is one hundred and twenty nine, right. इसे हम लोग यहाँ पे लिख देंगे। तो अब तीन पार्ट हमें मिल चुके हैं, फोर्टी टू, वन फोर्टी थ्री और one hundred and twenty nine. Right side से हम लोग शुरू करते हैं एज यूजुअल। फर्स्ट डिजिट है नाइन, एज इट इज़ नीचे आएगा। ट्वेल्व वन फोर्टी थ्री के साथ ऐड हो जाएगा, जो कि हमें देगा one hundred and fifty five. Five को हम लोग ड्रॉप करेंगे, फिफ्टीन को हम लोग फोर्टी टू के साथ ऐड करेंगे, जो कि हमें देगा fifty seven. Our final result is five seven five five. Easy. चलिए फटाफट एक और simplification कर लेते हैं। Fifty nine into forty three plus eighty seven into sixty five plus thirty nine into thirty nine. तो ये thirty nine into thirty nine है, ये तो स्क्वायरिंग हो रहा है, है ना। इसे हम लोग स्क्वायर भी कर सकते हैं डायरेक्टली, और नहीं तो इस ट्रिक से भी हम लोग इसे कर सकते हैं। इस पार्ट को स्क्वायरिंग अगर हम लोग करेंगे तो हम लोग डुप्लेक्स के ट्रिक से भी कर सकते हैं, जो कि हम लोगों ने ऑलरेडी पिछले एपिसोड में देख लिया है। Okay okay, five into four is twenty, यहाँ एट सिक्स फोर्टी एट, यहाँ थ्री थ्री नाइन। ऐसे करेंगे हम लोग। हाँ, बार बार हम लोग वही चीज़ नहीं बोलेंगे, eight into eight are, eight into six are, ऐसे नहीं बोलेंगे हम लोग। Eight multiplied by six R, will do it fast. Okay, five into four twenty, eight into six forty eight, three into three nine, twenty forty eight sixty eight plus nine is seventy seven. First part हमें मिल चुका है। सेकेंड पार्ट में five three fifteen plus thirty six कितना हो जाएगा, फिफ्टी वन हो जाएगा। ये eight five forty plus forty two कितना हो जाएगा, एटी टू हो जाएगा। ये three nine twenty seven plus twenty seven fifty four हो जाएगा।
तो fifty one plus fifty four हो जाता है hundred and five plus eighty two हो जाता है hundred and eighty seven. Okay, second part मिल गया है। थर्ड पार्ट में nine into three twenty seven, seven into five thirty five, nine into nine eighty one. तो ट्वेंटी सेवन प्लस थर्टी फाइव ये हो जाता है सिक्सटी टू प्लस एटी वन हो जाता है वन हंड्रेड एंड फोर्टी थ्री। ये हमारा थर्ड पार्ट है। इन तीनों पार्ट को हम लोग वापस बैलेंसिंग कर देंगे। तो यूनिट डिजिट थ्री है, इसे एज it is पुल करेंगे, फोर्टीन हो जाएगा वन एटी सेवन के साथ कैरी, जो कि हमें देगा two hundred and one. Two hundred and one का वन हम लोग ड्रॉप करेंगे और ट्वेंटी जो है वो सेवेंटी सेवन के साथ ऐड हो जाएगा, जो कि हमें देगा ninety seven, and that is our final result nine seven one three. चलिए एक और प्रॉब्लम देख लेते हैं जिसमें हम लोग को डिफरेंस निकालना है। ओके, और इसमें थोड़ा सा मैंने चेंज किया है इसको, ये थ्री डिजिट और टू डिजिट का पेयर लिया मैंने, तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। Four hundred and seventy two into forty four plus eight sixty three into seventy nine minus one twenty six into fifty eight. Okay, तो फर्स्ट दो पार्ट को हम लोग ऐड करेंगे, सेकेंड लास्ट वाला पार्ट जो है वो सब्ट्रैक्ट होगा, ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे हम लोग सिंप्लीफाई करें इससे पहले हम लोग थोड़े से नंबर्स को ध्यान दे देते हैं। तीनों केस में, तीनों ही पेयर में एक एक नंबर जो है, जो मल्टीप्लायर मल्टीप्लिकेंट है वो तीन डिजिट है, थ्री डिजिट नंबर है, और जो मल्टीप्लायर है वो एक टू डिजिट नंबर है। ठीक है, तो हम लोग को URDHVA TRIYAGBHYAM SUTRA में हम लोगों ने ऑलरेडी देखा है कि इस टाइप के मल्टीप्लिकेशन हम लोग कैसे करते हैं, उन्हीं स्टेप्स को हम लोग फॉलो करेंगे। ओके, तो कन्फ्यूज़न होने वाली कोई चीज़ नहीं है इसमें, तो हम लोग बस देख रहे हैं कि दोनों में, तीनों ही केस में बराबर डिजिट्स हैं, मल्टीप्लायर के और मल्टीप्लिकेंट के बराबर डिजिट है, तीन और दो, है ना। तो इसमें हमें ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, बस मल्टीप्लिकेशन ध्यान से करें। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, फर्स्ट स्टेप में होगा फोर इंटू फोर सिक्सटीन, इधर एट सेवन फिफ्टी सिक्स और इधर one five fifteen, sorry five, है ना। तो ये सिक्सटीन और फिफ्टी सिक्स जो है ये ऐड हो जाता है और फाइव को सब्ट्रैक्ट करना है, तो सिक्सटीन माइनस फाइव कर देते हैं, बचेगा इलेवन, इलेवन को फिफ्टी सिक्स में ऐड करेंगे हो जाएगा sixty seven. Clear, first step हो गया हमारा, सिक्सटी सेवन हमारा फर्स्ट पेयर है। ओके, फर्स्ट पार्ट है। सेकेंड पार्ट में क्या होगा, फोर इंटू फोर सिक्सटीन और ये seven four twenty eight, sixteen plus twenty eight इधर हो जाएगा, इधर seventy two plus forty two हो जाएगा, इधर एट प्लस टेन हो जाएगा। ओके, तो 16 plus twenty eight is equal to forty four, seventy two plus forty two is hundred and fourteen. इन दोनों को हमें ऐड करना है और इसमें से 18 को सब्ट्रैक्ट करना है। तो पहले हम लोग 44 प्लस 118 अगर 114 अगर करते हैं तो हमारा रिजल्ट आएगा 158। उसमें से अगर जब हम लोग 18 को घटाएंगे तो हमारा रिजल्ट आएगा 140 और ये हमारा दूसरा पार्ट बनता है। ओके, थर्ड स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, थर्ड स्टेप में 7 हो जाएगा 4 के साथ मल्टीप्लाई 28 और ये हो जाएगा 8। ओके, इधर six nine six fifty four plus seven three twenty one और इधर two eight sixteen plus five six thirty. Okay, तो हमें क्या करना होगा, twenty eight plus eight is thirty six, thirty six plus ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव और ये हो जाएगा माइनस फोर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स से फोर्टी सिक्स को घटाएंगे तो ये माइनस टेन बचेगा, माइनस टेन को सेवेंटी फाइव से घटाएंगे तो सिक्सटी फाइव बचेगा। ये हमारा थर्ड पार्ट बनता है। बीच के एक या दो स्टेप में थोड़े से कैलकुलेशन कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं तो वहाँ पे ध्यान दीजिएगा। बाकी दो तीन स्टेप्स तो एकदम ही ईजी हैं, कुछ भी नहीं करना है उसमें तो। ओके, लास्ट स्टेप हमारा होगा फोर टू एट, इधर हो जाएगा nine three twenty seven, eight plus twenty seven हमारा हो जाता है थर्टी फाइव और इसमें से हमें घटाना है एट सिक्स फोर्टी एट को, thirty five minus forty eight हो जाता है माइनस थर्टीन और ये एक विनकुलम डिजिट है, नेगेटिव नंबर है जिसे हमें पॉजिटिव बनाना पड़ेगा। ये हमारा फोर्थ पार्ट है। ओके, तो चार पार्ट हमें मिल चुके हैं। पहले सबसे पहले हम लोग राइट साइड से बैलेंसिंग करेंगे तो थ्री है जो कि एक नेगेटिव नंबर है, इसका हम लोग टेंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे जो कि हो जाता है सेवन। नेगेटिव नंबर को पॉजिटिव नंबर कैसे बनाते हैं हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है, बहुत बार देखा है, विनकुलम के एपिसोड्स में भी देखा है, उसके अलावा बहुत सारे एपिसोड्स में भी देखा है, पिछले कुछ वीडियोस में भी ये होते आ रहा है और ये हम लोग करते रहे हैं। तो अगर अब भी आपको कन्फ्यूज़न हो तो सबसे पहले आप लोग विनकुलम के दोनों एपिसोड्स अच्छे दे से देखें, उसके बाद अगर कोई कन्फ्यूज़न रहता है तो please feel free to comment in the comment section so that I can help you in the best possible way. तो थर्टीन को सबसे पहले हम लोग नॉन विनकुलम डिजिट में चेंज करेंगे, थ्री को जब चेंज करेंगे तो ये टेंस कॉम्प्लीमेंट इसका सेवन हो जाएगा, वन सिक्सटी फाइव से सब्ट्रैक्ट होके हो जाएगा सिक्सटी फोर। ओके, लेकिन क्योंकि हम लोगों ने लेकिन क्योंकि हम लोगों ने इधर ये दोनों विनकुलम डिजिट थे, राइट, थ्री और वन दोनों विनकुलम डिजिट थे, जब हम लोग इन्हें कन्वर्ट करते हैं तो उसके पास का जो लेफ्ट साइड में जो नियरेस्ट नंबर है वो एक डिजिट घट जाता है। तो ये तो सिक्सटी फोर सब्ट्रैक्ट करके आया है, इसे एक डिजिट और घटाना पड़ेगा, सिक्सटी थ्री हो जाएगा। ओके, तो थ्री को हम लोग ड्रॉप करेंगे, सिक्स हमारा वन फोर्टी के साथ ऐड होके होके हो जाएगा वन फोर्टी सिक्स, सिक्स को ड्रॉप करेंगे, फोर्टीन जो है वो वापस सिक्सटी सेवन के साथ ऐड होके हो जाएगा एटी वन।
So our final result is eight one six three seven. चलिए अब थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी और बढ़ा देते हैं, थोड़े और टफ एग्जांपल्स देखते हैं, क्या हम लोग इन्हें भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो पहले एग्जांपल से हम लोग शुरू करेंगे। फर्स्ट एग्जांपल है seven eight three two into four nine one minus eight hundred and fifty four into seventy eight plus sixty three into eighteen. तो यहाँ पे देखिए अलग अलग किस्म के नंबर है, ओके। यहाँ पे चार नंबर है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो है और यहाँ पे दो और दो का पेयर है, ठीक है। तो बड़ी गड़बड़ वाली बात है, अगर हम लोग ने थोड़ी सी लापरवाही की, थोड़ा सा इधर उधर हुआ तो हम लोग का आंसर डेफिनेटली गलत आने वाला है। तो बड़ी ही सावधानी के साथ हमें इसे करना है, लेकिन हम इसे भी बहुत स्पीड में कर पाएंगे, I guarantee you that. So please cooperate, video को देखते रहें, आगे अंत तक देखते रहें और इसमें ध्यान से देखें कि हो क्या रहा है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टोटल फोर डिजिट है, यहाँ पे थ्री डिजिट है। इसे मैंने इस टाइप में लिखा है, वर्टिकल फॉर्म में लिखा है ताकि समझने में इजी हो, ओके। हम लोग इसी टाइप का multiplication करते रहे हैं तो हम हमको हैबिट है इस टाइप के multiplication करने की, राइट। तो हम लोग समझने में थोड़ी सी भी हो आसानी होगी, इसलिए मैंने इसे ऐसे वर्टिकल फॉर्म में लिखा है। तो यहाँ पे चार डिजिट है, यहाँ पे तीन डिजिट है, टोटल कितने हुए? सात डिजिट हुए। सात डिजिट है यानी कि हमें आंसर कितना मिलेगा? छः डिजिट नंबर में मिलेगा। सिक्स स्टेप्स होंगे हमारे, छः डिजिट नंबर नहीं होगा, नंबर सात भी हो सकता है, क्योंकि अगर इस लास्ट प्लेस में अगर कैरी आता है, इसको इसको मल्टीप्लाई करने से अगर डबल डिजिट नंबर आता है तो सेवन डिजिट आंसर हो सकता है, लेकिन multiplication हम छः स्टेप्स में करेंगे, ओके। तो छः स्टेप्स में हमें आंसर मिलेगा। ध्यान से दे, देखिएगा, यहाँ पे छः स्टेप्स में हमें आंसर मिलेगा। मैंने यहाँ सिक्स डैश किए हैं, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसमें टोटल है तीन, तो पाँच, पाँच यानी कि हम लोग को आंसर कितने कितने स्टेप्स में मिलेगा? फोर स्टेप्स में। फाइव माइनस वन फोर है ना, ये हम लोगों ने ऑलरेडी URDHVA TRIYAGBHYAM SUTRA के एपिसोड्स में देखा है, राइट। फोर स्टेप्स में हमें इसका आंसर मिलने वाला है। और यहाँ पे दोनों तरफ चार है, तो छः, four minus, four minus one is three, तो यहाँ पे कितने स्टेप्स में हमें मिलेगा? थ्री स्टेप्स में आंसर मिलेगा। Clear? Am I clear to you? यहाँ पे हमें छः स्टेप्स में आंसर मिलेगा, यहाँ पे चार स्टेप में आंसर मिलेगा, यहाँ पे तीन स्टेप में आंसर मिलेगा, ठीक है। तो अब हमें multiplication करते समय अब हमें ध्यान रखना है, ओके। फर्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, सेवन इंटू फोर जो कि होता है ट्वेंटी एट, ये हमारा फर्स्ट पार्ट है, ओके। और सिर्फ इतना ही करेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ आगे तो हम लोग को सिर्फ फोर डिजिट्स चाहिए, फोर स्टेप्स ही चाहिए। तो ये फोर स्टेप्स चाहिए ना, हम लोग यहाँ पे फोर स्टेप से ही शुरू करेंगे। उससे पहले जो ये ये दोनों स्टेप्स है ये हम लोग अलग रखेंगे, नहीं छेड़ेंगे इसको, ओके। अब सेकेंड स्टेप में क्या होगा, सेकेंड स्टेप में होगा सेवन इंटू नाइन सिक्सटी थ्री और eight into four thirty two जो कि हो जाता है sixty three plus thirty two is ninety five. इस स्टेप में भी हम लोग इन दोनों को मल्टीप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे फोर डिजिट है हम लोग, और इसमें तो सिर्फ थ्री ही स्टेप्स चाहिए, तो उसे तो अभी भी छूने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। अब थर्ड स्टेप में सेवन हो जाएगा वन के साथ मल्टीप्लाई, जो कि हमें देगा सेवन, एट हो जाएगा नाइन के साथ मल्टीप्लाई, जो कि हो देगा सेवेंटी टू, और थ्री और फोर मल्टीप्लाई हो जाएगा जो कि देगा ट्वेल्व। इस केस में अभी हमें कौन सा डिजिट का आंसर मिल रहा है, फोर्थ डिजिट का, राइट। तब हम लोग इसे भी छेड़ेंगे, माइनस करेंगे और एट को सेवन के साथ मल्टीप्लाई करके निकालेंगे फिफ्टी सिक्स। ओके, तो seven plus seventy two plus twelve is eighty four plus seven ninety one, ninety one minus fifty six is thirty five. तो थर्ड पार्ट हमें मिल चुका है, थर्टी फाइव हमारा थर्ड पार्ट है। ठीक है, तीन पार्ट हो चुके हैं। फोर्थ पार्ट में हम क्या करेंगे, सेवन का काम खत्म हो चुका है, इसे हम लोग नहीं छेड़ेंगे। Eight into one eight plus ये भी एट हो जाएगा और ये plus twenty seven, eight plus eight sixteen plus twenty seven is forty three हो जाता है। और इस पार्ट में एट और एट सिक्सटी फोर और ये thirty five, sixty four plus thirty five is ninety nine, minus ninety nine होगा। और अब ये थर्ड डिजिट का वैल्यू मिल रहा है हम लोग का ना, थर्ड प्लेस का वैल्यू मिल रहा है, यानी कि हम लोग को इसे भी छेड़ना होगा। सिक्स इंटू वन is six, तो सिक्स ऐड हो जाएगा, forty three minus ninety nine plus six हो जाएगा, जो कि हमें देगा फिफ्टी बार, यानी कि माइनस फिफ्टी। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में थ्री हो जाएगा वन के साथ मल्टीप्लाई, नाइन इंटू टू हो जाएगा, ये हो जाएगा three plus eighteen is twenty one, और इधर इधर हो जाएगा forty, five into eight forty plus twenty eight is minus sixty eight, और इधर हो जाएगा forty eight plus three is fifty one, twenty one plus fifty one is seventy two. इसमें जब हम लोग सिक्सटी एट को घटाएंगे हमें मिलेगा फोर। ओके, नेक्स्ट स्टेप में नेक्स्ट ये हमारा लास्ट स्टेप है, तो ये टू इंटू वन हो जाएगा, ये एट इंटू फोर हो जाएगा और ये हो जाएगा एट इंटू थ्री। तो two minus thirty two plus twenty four ये हमें देगा थर्टी टू से टू घटाएंगे माइनस थर्टी हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी फोर करेंगे तो ये माइनस सिक्स हो जाएगा। सिक्स बार लिखेंगे हम लोग इसे, जिसे हमें अभी कन्वर्ट करना है। तो सिक्स डिजिट्स हमें मिल चुके हैं, सिक्स पार्ट्स हमें मिल चुके हैं। क्या क्या हमारे part, twenty eight, ninety five, thirty five, fifty bar, four and six bar, right. अभी सिक्स बार को सबसे पहले हम लोग चेंज करेंगे, टेंस कॉम्प्लीमेंट यूज़ करेंगे, ये फोर हो जाएगा। अब आगे का डिजिट तो वन किलो डिजिट नहीं है, तो इसे डायरेक्ट एक डिजिट कटाने से हो गया, तो फोर हो जाएगा थ्री।
नेक्स्ट डिजिट हमारे पास ज़ीरो है जो कि एक विनकुलम डिजिट है, एंड वी ऑलरेडी नो अगर ज़ीरो विनकुलम डिजिट है तो उसे हम लोग ज़ीरो ही रखेंगे, छेड़ेंगे नहीं, ठीक है। तो ज़ीरो का ज़ीरो ही रह जाता है। और ये नेक्स्ट फाइव है, फाइव भी एक विनकुलम डिजिट है, तो ये थर्टी फाइव से सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, कैरी होगा ये थर्टी फाइव माइनस फाइव हो जाएगा थर्टी, जिसका ज़ीरो हम लोग यहाँ पे रखेंगे, ओके। और नेक्स्ट स्टेप में थ्री जो है, थर्टी का थ्री जो है वो नाइन्टी फाइव के साथ जुड़ के हो जाएगा नाइन्टी एट, क्लियर।
एट रखेंगे, नाइन को हम लोग ट्वेंटी एट के साथ कैरी करेंगे जो कि हमें देगा थर्टी सेवन। तो हमारा अल्टीमेट आंसर हुआ three seven eight zero zero three four. चलिए एक और मज़ेदार सा एग्जांपल देख लेते हैं। Five hundred and eighty two into three hundred and sixty five plus six fifty nine into eighty three minus three twenty seven into nine nine nine. तो देखिए यहाँ पे थर्ड जो पेयर बनता है three twenty seven into nine nine nine, ये हम लोग एक सेकेंड में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इसका प्रोडक्ट होगा three twenty six, three two six, six seven three, right. तो इस ये जो प्रोडक्ट हमें मिला है इसे हम लोग डायरेक्ट इन दोनों के प्रोडक्ट से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, नहीं तो हम लोग अपना ये मेथड यूज़ कर सकते हैं और स्टेप वाइज इसे फॉलो करके वन या टू स्टेप्स में आंसर निकाल सकते हैं। तो इसे तो मैंने अपने आपको ऑलरेडी बता दिया है, इसे हम लोग डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट करके कर सकते हैं। नाइन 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 का ट्रिक हम लोगों ने ऑलरेडी देखा है इस वीडियो में, अगर आप लोगों ने नहीं देखा हो तो इस वीडियो को आप लोग चेक कर सकते हैं। अभी हम लोग अपना ही यही मेथड यूज़ करके आगे बढ़ेंगे। तो फर्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे टोटल सिक्स डिजिट्स है, यहाँ पे टोटल फाइव डिजिट्स है, यहाँ पे टोटल सिक्स डिजिट्स है। ओके, तो हमें ध्यान में रखना है यहाँ पे एक डिजिट की कमी है तो इसे हम लोग फर्स्ट स्टेप में अवॉइड करेंगे। क्लियर। फर्स्ट स्टेप हमारा क्या बनेगा, five into three fifteen minus three into nine twenty seven. तो फिफ्टीन माइनस ट्वेंटी सेवन क्या हो जाता है, माइनस ट्वेल्व हो जाता है। ट्वेल्व बार लिख सकते हैं हम इसे। ये सेकेंड वाला पार्ट हम लोगों ने नहीं किया कि किया है क्योंकि यहाँ पे एक डिजिट कम है, राइट। सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, five six thirty, thirty plus ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा फिफ्टी फोर, और इधर six eight forty eight, fifty four plus forty eight, और इधर क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा twenty seven plus eighteen, twenty seven plus eighteen हो जाता है फोर्टी फाइव। तो fifty four plus forty eight minus forty five, तो फोर्टी एट और फोर्टी फाइव घटा सकते हैं, थ्री रिजल्ट रहेगा, fifty four plus three is fifty seven. Okay, इसे भी हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, ये हमारा सेकेंड टर्म है। थर्ड स्टेप में क्या होगा, five five twenty five plus six thirty one, thirty one plus forty eight is equal to seventy nine. Okay, इस पार्ट में क्या होगा, सिक्स थ्री एटीन और eight five forty, right. Eighteen plus forty is fifty eight minus third step में क्या होगा, थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन और इस केस में सेवन इंटू नाइन सिक्सटी थ्री और इधर होगा एटीन, तो ट्वेंटी सेवन प्लस सिक्सटी थ्री हो जाता है ninety plus eighteen is hundred and eight. तो seventy nine plus fifty eight minus hundred and eight ये हमें देगा ट्वेंटी नाइन। ओके, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा? नेक्स्ट स्टेप में हमारा होगा एट फाइव फोर्टी और इधर twelve, forty plus twelve is fifty two, इधर होगा फाइव थ्री फिफ्टीन और seventy two, fifteen plus seventy two is eighty seven और इधर होगा eighteen plus sixty three is eighty one. Okay, तो फिफ्टी टू और एटी सेवन को ऐड करना है, माइनस एटी वन को सब्ट्रैक्ट करना है, तो एटी सेवन से एटी वन को घटा देते हैं, सिक्स बचता है, फिफ्टी टू में ऐड कर देंगे फिफ्टी एट हो जाएगा। ये हमारा नेक्स्ट टर्म है। क्लियर? लास्ट स्टेप में इधर रह जाता है टेन, इधर रह जाता है ट्वेंटी सेवन और इधर रह जाता है सिक्सटी थ्री। तो टेन और twenty seven thirty seven minus sixty three हो जाता है ट्वेंटी सिक्स बार, यानी कि माइनस ट्वेंटी सिक्स। तो क्या क्या पार्ट बने हमारे? Twelve bar, fifty seven, twenty nine, fifty eight और ट्वेंटी सिक्स बार। ओके, अभी जो बार है इन्हें हमें हटाना पड़ेगा, है ना। तो क्या करेंगे हम लोग? हम लोग सबसे पहले राइट साइड से शुरू करेंगे। सिक्स को जब हम लोग कॉम्प्लीमेंट लेंगे, टेंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे, ये हो जाएगा फोर, राइट। टू ये फिफ्टी एट से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। लेकिन क्योंकि ये विनकुलम को चेंज किया है तो इसे हम लोग वापस फिफ्टी फाइव करेंगे, एक डिजिट घटा देंगे, फिफ्टी फाइव करेंगे। फाइव लिखेंगे, फाइव को हम लोग कैरी करेंगे ट्वेंटी नाइन के साथ, जो कि हमें देगा thirty four. Drop down four, carry three to the next digit, fifty seven में थ्री जुड़ के हो जाएगा sixty. Drop six, carry six, six twelve से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ट्वेल्व ऑलरेडी नेगेटिव नंबर है, पुट इन माइंड। ओके, तो ट्वेल्व से जब प्लस सिक्स सब्ट्रैक्ट होगा, माइनस ट्वेल्व से जब प्लस सिक्स सब्ट्रैक्ट होगा तो हमें मिलेगा minus six. Okay, minus six, six bar.
अब क्योंकि लेफ्ट साइड का सबसे कॉर्नर का डिजिट हमें विनकुलम डिजिट मिला है, सिक्स बार है, तो ऐसे केसेस में हमें एक बार और इसका कॉम्प्लीमेंट लेना होता है ताकि हमें करेक्ट आंसर मिले। तो राइट साइड से हम लोग शुरू करेंगे, फोर का हम लोग टेंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे, सिक्स बार हो जाएगा। फाइव का नाइन्स कॉम्प्लीमेंट फोर बार, फोर का नाइन्स कॉम्प्लीमेंट फाइव बार, ज़ीरो का नाइन्स कॉम्प्लीमेंट नाइन बार, और लास्ट में क्योंकि हम लोग विनकुलम साइन को ऐड किए हैं तो लास्ट में वन ऐड हो जाएगा, सिक्स बार, सिक्स में वन ऐड हो जाएगा, सिक्स बार में वन ऐड हो जाएगा, जो कि हमें देगा फाइव बार। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, ये पूरा का पूरा जो नंबर है फाइव नाइन फाइव फोर सिक्स, ये एक नेगेटिव नंबर है।
वेल, आई होप आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग रहा होगा, आप लोगों ने ज़रूर कुछ सीखा होगा। अगर कुछ सीखा हो, कुछ इंटरेस्टिंग लगा हो, कुछ नया जाना हो, तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।
हर बार की तरह प्रैक्टिस सेट के इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करें ताकि इन ट्रिक्स को आप लोग भी अच्छे से फास्ट, वेरी फास्ट स्पीड में कर सकें। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं and it is really going to be very helpful for you. Channel को सब्सक्राइब करें ताकि आप लोग जुड़े रह सकें हमारे अगले वीडियोस के लिए। नोटिफिकेशन बेल बटन को प्रेस करने से आपको मिलेगा सबसे पहले नोटिफिकेशन हमारे अगले वीडियोस का। That's all for today. Please keep practicing maths, stay healthy, stay safe and stay happy. Thank you for watching.